मैं रामनिवास सह आचार्य श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आज मैं आपको अधिनायक तंत्र के जो लक्षण हैं उनके बारे में बताऊंगा, चर्चा करेंगे। कृपया ध्यानपूर्वक सुनने और समझने का आप प्रयास करेंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि बहुत से लक्षण हैं, पर यहाँ पर कुछ जो खास लक्षण हैं उनको हम एक एक करके अपना ये विचारों का जो समागम है उसको हम आगे बढ़ाएंगे। तो इसमें मैं पहला ले रहा हूँ लक्षण है कि लोकतंत्र विरोधी अधि अधिनायक तंत्र है वो लोकतंत्र विरोधी है। किस प्रकार से है कि ये लोकतंत्र को मूर्खतापूर्ण, भ्रष्ट और अव्यवहारिक व्यवस्था बताकर उसकी खिल्ली उड़ाता है। अधिनायक तंत्र है वह लोकतंत्र विरोधी है और वह लोकतंत्र का मजाक उड़ाता है। क्या क्या कहकर उड़ाता है? एक तो मूर्खतापूर्ण मानता है, लोकतंत्र को मूर्खतापूर्ण कार्य मानता है, मूर्खतापूर्ण विचार मानता है। दूसरा, इस वो देखता है कि इसमें ये भ्रष्ट है, इसमें भ्रष्टाचार बहुत है। और अव्यवहारिक कि व्यवहारिक नहीं है, ये व्यवहार में लोकतंत्र हो नहीं सकता, इस प्रकार का वो कहकर इसका इसकी खिल्ली उड़ाते हैं। अधिनायक तंत्र लोकतंत्र को सड़ने वाली लाश के समान मानते हैं। जैसे किसी ने कहा कि शव केवल जलाने के लायक होता है, तो ये क्योंकि फिर जितना जल्दी हो सके उसको दफनाए या उसका संस्कार किया जाए, तो उसी प्रकार से वो कहते हैं कि सड़ने वाली लाश के समान है। जीवित होता है तो उससे अनेक प्रकार के कार्य, संभावनाएं, उद्देश्य होते हैं, पर लाश से कुछ नहीं होता, लाश केवल जलाने के काम आती है। तो उसी प्रकार से वो लोकतंत्र को ये विरोधी और ये अधिनायक तंत्रवादी कहकर कहते हैं। तथा संसद को बातूनी लोगों की दुकान कहते हैं कि वहाँ कहानी किस्से सुनाने वाली दुकान, वहाँ कोई रचनात्मक काम, वो ये अधिनायक तंत्र वादियों ने नहीं माना है। उन्होंने इस प्रकार से सड़ने वाली लाश कह दो या संसद को बात बातों करने बा बातूनी लोगों की दुकान कह दो, इस प्रकार से कहकर उन्होंने इसका लोकतंत्र का विरोध किया। दूसरा, उदारतावाद विरोधी। उदारतावाद विरोधी अधिनायक तंत्र क्या है कि ये उदारता उदारतावाद विरोधी है। इसमें विद्वान है कोकर। कोकर कहता है कि अधिनायक तंत्र स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व जैसी उदारतावादी अभिव्यक्तियों का विरोधी है। अधिनायकवाद का नारा है आदेश, अनुशासन और सत्ता, जबकि उदारतावाद स्वतंत्रता, समानता तथा अधिकारों पर बल देता है। तो देखो, उदारतावादी विचारधारा है, उसके खास लक्षण क्या है? उसमें स्वतंत्रता पर बल दिया जाता है, सबको समान माना जाता है, उसमें बंधुत्व है। ये ये जो विचार हैं ये उदारवादी हैं, जो सबको साथ लेकर सबका विकास, सबका हाथ, ऐसी इसमें मूल धारणा है। तो अधिनायकवादी इसका विरोध करते हैं, वो इससे सहमत नहीं है। तो और अधिनायकवाद का नारा क्या है? आदेश, अनुशासन और सत्ता। जो भी अधिनायक ने आदेश दे दिया बस उसका पालन करना है, वहाँ पर आदेश। और अनुशासन, कोई अधिनायक के खिलाफ या कहीं कोई कुछ नहीं बोल सकता, कुछ नहीं कर सकता, बस आदेश, अनुशासन और सत्ता। कि जो अधिनायक है, जो केंद्रीय सत्ता है, वो किस प्रकार से वो शक्ति संपन्न हो, इसको लेकर ही चिंतन किया जाता है। जो उदारवादी विचार हैं, उदारतावाद, स्वतंत्रता, समानता, ये उसमें पीछे छूट जाते हैं। अधिकार, अपन जो अधिकारों की बात करें तो वहाँ पर अधिकार नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। तीसरा, हिंसा व शक्ति में विश्वास। अधिनायक तंत्र शक्ति के सिद्धांत में विश्वास करता है। अधिनायकवाद है वो शक्ति के सिद्धांत में विश्वास, वो शक्ति पर ही टिका हुआ होता है। जब तक शक्ति उसके पास है वो शासन करता है, और जब शक्ति हट जाती है तो ये अधिनायक लोगों का पता नहीं होता है, वो रात को ही कहाँ गायब हो जाते हैं या कहाँ चले जाते हैं, उनके साथ क्या होता है। एक विद्वान है कार्ली के अनुसार अधिनायकवाद का उदय ही युद्धों से होता है तथा युद्ध से ही उसका विकास होना आवश्यक है। कार्ली ने अधिनायकवाद की बात को और शक्ति वाली बात को और आधिकारिक रूप से पुष्ट कर दिया कि इन अधिनायकवाद का उदय युद्ध से होता है, युद्धों से होता है तथा युद्ध से ही उनका विकास होता है। यदि वो युद्ध नहीं करेंगे, अधिक कोई डिक्टेटर है युद्ध नहीं करेगा तो उसका विकास कैसे होगा? तो वो युद्ध के माध्यम से, शक्ति के माध्यम से अपना विकास करते हैं, उनका अस्तित्व है। तो इस प्रकार से वो हिंसा व शक्ति में विश्वास करते हैं, ये उनका आधार होता है।
जिस पर वो टिके हुए होते हैं। चौथा, तानाशाही को अत्यधिक महत्व। तानाशाही व्यवस्था में राज्य सर्वे सर्वा होता है। मुसोलिनी के शब्दों में, राज्य केवल राजनीतिक संस्था मात्र ही नहीं। मुसोलिनी क्या कहता है? राज्य केवल राजनीतिक संस्था मात्र ही नहीं, राज्य एक आध्यात्मिक तथा नैतिक तथ्य है। वह जनता की आत्मा का रक्षक है। राज्य क्या है? राज्य एक आध्यात्मिक तथा नैतिक तथ्य है और वह है जनता की आत्मा का रक्षक है। मुसोलिनी यह भी कहता है कि प्रत्येक वस्तु तथा प्रत्येक व्यक्ति राज्य के अंतर्गत एवं राज्य के लिए है। राज्य के बाहर या इस, उसके विरुद्ध कोई नहीं हो सकता। राज्य को प्रत्येक क्षेत्र में सब व्यक्तियों पर, सब व्यक्तियों पर निरंकुश प्रभुसत्ता प्रभुसत्ता प्राप्त होती है। तो देखो यहाँ पर कितनी वो इसके पक्ष को मजबूत करने वाली बातें कही हैं। और इसमें भी स्वयं मुसोलिनी जो डिक्टेटर था वो कह रहा है कि प्रत्येक वस्तु या प्रत्येक व्यक्ति राज्य के अंतर्गत है, राज्य के लिए है, अंतर्गत ही नहीं, वो राज्य के लिए ही है और राज्य के बाहर या उसके विरुद्ध कुछ नहीं है, सब कुछ राज्य ही है। तो इस प्रकार से कहना चाहिए व्यक्ति साधन है और आप राज्य या तानाशाह हो, तानाशाह का तो उसका इस प्रकार का स्वरूप है, वो साध्य है। पांचवा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता विरोधी। अधिनायक तंत्र व्यक्तिगत स्वतंत्रता का घोर विरोधी है। इसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता का नामो निशान नहीं होता। अधिनायकवादी राज्य व्यक्ति के जीवन के सभी पहलुओं पर नियंत्रण रखता है। तानाशाही में स्वतंत्रता का अर्थ है राज्य के आदेश और अनुशासन का पालन करना। देखो तानाशाही में तानाशाही में स्वतंत्रता क्या होती है? स्वतंत्रता यही है कि राज्य के आदेश और अनुशासन है उसका पालन करें। तो ये इसमें था। और जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता और व्यक्तिगत अधिकार, अपन कहते हैं ना मेरा ये तो मेरा व्यक्ति व्यक्तिगत मामला, पर्सनल मामला है, या फिर कहते हैं कि राज्य को धर्म के मामले में या और अन्य मामले में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। नहीं, वहाँ पर राज्य है वो आ, बिल्कुल वो हर जगह हस्तक्षेप कर सकता है। उग्र राष्ट्रवाद, अधिनायक तंत्र उग्र राष्ट्रवाद में विश्वास करता है। यह राष्ट्र की महानता को कल्पित धारणा मानता है। मुसोलिनी के शब्दों में, राष्ट्र स्वयं में एक आध्यात्मिक और नैतिक तत्व है। राष्ट्र से पृथक किसी व्यक्ति की कोई पृथक सत्ता नहीं हो सकती। फासिस्टों के अनुसार राष्ट्र एक आध्यात्मिक अवयव है अवयव है, आध्यात्मिक अवयव है, जिसमें व्यक्तियों का वही स्थान है जो शरीर में अंगों का। तो राज्य है, वो आध्यात्मिक स्वरूप वाला है, वो शरीर है और मनुष्य वगैरह हैं, ये उसके अंग जैसे शरीर के अंग होते हैं उस प्रकार से हैं। तो ये उग्र राष्ट्रवाद का पोषक है। इस प्रकार से ये तानाशाहियों का या अधिनायक तंत्र का इसमें विश्वास होता है। अगला, सर्वाधिकारवाद। ये राष्ट्रीय जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को नियंत्रित करने का प्रयास करता है। इस प्रणाली के अंतर्गत क्या समाज, क्या धर्म, क्या परिवार, सभी पर राज्य का नियंत्रण रहता है। प्रत्येक सामाजिक संगठन सत्तारूढ़ दल की नीतियों के प्रचार का एक सक्रिय माध्यम बन जाता है। सर्वाधिकार सब राज्य के अंतर्गत जो भी है, जो धर्म है, परिवार है, व्यक्ति है, संस्थाएँ हैं, आर्थिक कोई आर्थिक बातें हैं, तत्व हैं, कोई सब पर अधिनायक का नियंत्रण होता है, अधिनायक तंत्र का नियंत्रण होता है, कोई उससे अलग नहीं है। और आगे एकदलीय शासन, अधिनायक तंत्र एकदलीय व्यवस्था पर आधारित होता है। इसमें एक दल की तानाशाही रहती है। इसके अंतर्गत अन्य राजनीतिक दलों का दमन कर दिया जाता है। दूसरे शब्दों में अधिनायक किसी प्रकार का राजनीतिक विरोध सहन नहीं कर सकता। ये एक खास बात होती है। तो जो भी हैं, जो जहाँ अधिनायकवाद होता है, अधिनायक तंत्र का शासन होता है, वहाँ केवल एक दल जो उसका स्वयं का दल है, वो चाहे नाजी दल हो और हो, तो बस वो एक ही दल को और उसकी विचारधारा को स्वीकार किया जाता है। दल की तानाशाही को विचारधारा इसमें प्रमुख नहीं होते, व्यक्ति सब कुछ होता है, उसको स्वीकार किया जाता है। दूसरा कोई राजनीतिक विरोध या दल यदि होता है तो वो उसका पिछलुगु हो, वरना उसका दमन कर दिया जाता, होता ही नहीं है। तो दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि विरोध, राजनीतिक विरोध वहाँ पर सहन नहीं किया जाता है। और उक्त के अतिरिक्त अतिरिक्त भी कई विद्वानों ने अपनी ओर से और इसके लक्षण गिनाए हैं, जो ये विषय बहुत बड़ा हो जाएगा। तो उसमें से मैं डॉक्टर बेनी प्रसाद है, विदेशी न्यूमैन, पीटर मार्कल है आदि ने आदि ने भी अधिनायक तंत्र के लक्षणों का वर्णन किया है। तो हम देखते हैं कि आज आपके सहयोग से ये हमने अधिनायक तंत्र के लक्षणों का और इनका थोड़ा चर्चा की, इस पर चिंतन किया और अब मैं मेरी वाणी को यहीं विश्राम दूँगा और आपको बहुत बहुत धन्यवाद।